पुराण बेद तथा महान ग्रंथ जैसे की महभारत और रामायर जो लुपत हुचुके थे उन्हें धुन निकाले वाले प्रतापी महावे राजा कोन थे? आए जानते अमारे इस वीडियो में कुरुक्षेत्र में जब पांडवो और कौरोव के भीज भीशन युद हुआ तब समस्त विश्व के राजाओं युद में अपना अपना युगदान दिया और प्रले कारक विनाशे बाद द्वापर युग का अंत होकर कल्युग का प्रारंप हुआ इतने विनाशा के युद के कारण काफी हानी हुई और पुरे अर्थ तंत्रकाही विनाश हुआ तथा सारे वेद और भुरान भी लुप्त हो गए वे पुरान, वेद और महान ग्रंथ को जून निकालने वाले चक्रवर्ती समराठ थे विक्रमादुतिया विक्रमादित्या पर्मारवरिंष के शूर्वीर और महान राजा थे जिनकी कई वीर गाथाए है तथा विशिष्ट किस्से जिससे की सिहासन बतीसी और विक्रम बेतार है विक्रमादित्या की समय में उज्जे नगरी सोलकलाओ से खिलोटे थी संस्कृत में उज्जे नगरी का नाम विशाला भी है ये महान प्रतापी राजा जिनकी कई पुराणों में विशेश उलेख है वे पुराण जिसे की पवेश पुराण, मिरुतमाचार्य, प्रभंदक कोश तथा सत्रुणजे महात्मिय जो वीर विक्रमाधित्य के विशेश अस्तित्व को साबित करते है वीर विक्रमाधित्य की बारे में प्राचिन अरब सहिता में भी वणन मिलता है विक्रमाधित्य का शाषन, अरब और मिश्र तक फैला था विक्रम आधित्य ने पूरे भारत को अखंड भारत बनाया था और संपूर धर्टी के लोग उनके नाम से परिचित थे इथियास में कही राजाओ के नाम के आगे विक्रम आधित्य लगा क्योंकि विक्रम आदित्य की प्रसिति के पाद राज्जा उगो विक्रम आदित्य की उपादी भी जाने लगी इन होने भगवान विश्णू और भगवान शिव के अनिक मंदिर बनवाए है विक्रम आदित्य की सासन काल में भारत को सुवन राज्य कहा जाता था विग्रम आदित्य के राज्य में ही भारत का कपड़ा विदेश व्यपारी सोने की वजन से खरिते थे उनके राज्य काल को राम राज्य का समान प्राप्त था आज भी विग्रम आदित्य की सोर्य गाथा लोगों की रिदे में स्थान प्राप्त करती है सच में अगर ये महान प्रतापी राजा ना होते तो हम हमारे असित्व समान ग्रंथ, वेद और पुराणों से वंचिती रजाते झाल